It's not a game, it's a rage thing.
India में जितने भी लोग cryptocurrency में trading करते हैं, ये वीडियो आज उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। फिलहाल जब मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में जब पार्लियामेंट का नया सीजन होगा तो हम उसमें देखेंगे cryptocurrency पे कोई पॉजिटिव न्यूज़ आएगी। फिलहाल अब ऐसा नहीं है। यहाँ पे देखेंगे पार्लियामेंट में जब सवाल पूछा गया cryptocurrency से रिलेटेड, तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट आया है वो ये प्रूव करता है कि इंडिया गवर्नमेंट नहीं चाहता कि जो मीडियम फ्री परिवार से लोग आते हैं वो लोग trading करें। जिनके पास ज़्यादा पैसा है फिलहाल वो trading कर पाएंगे, लेकिन जिस तरीके से cryptocurrency को ट्रीट किया जा रहा है इंडिया में वो बहुत बुरा है। पहला तो सवाल पूछा गया था the current legal status of cryptocurrency in India, जो क्वेश्चन पूछा गया था उनके साइड से यहाँ पे ये आंसर आया है currently cryptocurrency are unregulated India. फिलहाल ये चीज़ें हमको पता थी। प्लस जो दूसरा सवाल उनकी तरफ से पूछा गया है माइनर्स के लिए था, जो लोग माइनिंग करते हैं, तो यहाँ पे जो सेकंड क्वेश्चन है वो माइनर्स के लिए है, जो माइनिंग करते हैं उनके लिए था, क्या वो सेट ऑफ कर सकते हैं, क्योंकि माइनिंग करने में बहुत ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी बिल होता है बहुत ज़्यादा आता है, प्लस उसका रिग बनाने में अच्छा खासा कॉस्ट आता है, तो क्या हम सेट ऑफ कर सकते हैं जब हम cryptocurrency का टैक्स पे करने जाएंगे तो जो लोग माइनर्स लोग हैं क्या वो बोल सकते हैं कि इतना ज़्यादा मुझे कॉस्ट लगा है तो मेरा कुछ टैक्स छूट दीजिए, जैसे नॉर्मल तरीके से हम सेट ऑफ करते हैं। लेकिन उनकी तरफ से जवाब आया है नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, कोई सेट ऑफ नहीं है। फिलहाल ये जब पिछला बिल आया था, जब बिल पास हुआ था, इसमें ये चीज़ें थी, उसमें ज़्यादा चांस था कि ऐसा नहीं हो पाएगा, जो माइनर्स हैं उनको चोट हो सकता है इंडिया में माइनिंग करने का फिलहाल। लेकिन जो मेन सबसे ज़्यादा हमारे माइंड में जो क्वेश्चन था कि अगर हम किसी cryptocurrency में trading करते हैं, अगर हम किसी cryptocurrency में trading करते हैं तो किसी एक crypto में प्रॉफिट हो गया और किसी एक crypto में लॉस हो गया, तो क्या हम उसको सेट ऑफ कर सकते हैं? यहाँ पे मैं एग्जांपल दिखाता हूँ, पहले क्वेश्चन देखते हैं जो पूछा गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन पूछा गया है जो मैंने पूछा है कि अगर आपको किसी crypto में लॉस हो जाता है और किसी crypto में प्रॉफिट हो जाता है तो क्या आप उसको सेट ऑफ कर सकते हैं। While losses incurred due to the transfer of virtual digital asset can not be set off against any other income, whether the losses arising from the sale of one virtual digital asset can be set off against the gains arising from another virtual digital asset. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका सिंपल मतलब यही है, अगर किसी crypto में हमें प्रॉफिट होता है और किसी crypto में हमें लॉस हो गया तो क्या हम सेट ऑफ कर सकते हैं? इसका मैं एग्जांपल आपको बताता हूँ। फिलहाल उनका जवाब जो आया आप सुनिए। तो यहाँ पर उनकी तरफ से जो आंसर आया है loss from the transfer of VDA, VDA मतलब virtual digital asset, will not be allowed to be set off against the income arising from transfer of another VDA.
तो इनकी तरफ से आंसर आया है नहीं, आप ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते। आपको अगर किसी crypto में लॉस हुआ है और अगर किसी crypto में प्रॉफिट हुआ है तो जिसमें आपको प्रॉफिट हुआ है उसमें आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, आप सेट ऑफ नहीं कर सकते। यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल दिखा दूंगा, आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग सिंपल तरीके से trading करते हैं, उनको समझ में अभी नहीं आ रहा होगा। तो यहाँ पे मैंने एक इमेज ड्रॉ किया है, सिंपल मैं आपको समझाता हूँ। तो यहाँ पे मान लीजिए आपके पास एक लाख रुपए है, आप cryptocurrency में trading करने उतरे हैं, पचास हज़ार रुपये आपने बिटकॉइन में लगा दिए, पचास हज़ार आपने शिबा इनु कॉइन में लगा दिया। अब आपको बिटकॉइन में पचास हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो गया। अब जब इसमें पचास हज़ार का प्रॉफिट हो गया तो ये जो आपका प्रॉफिट है इस पर सरकार तीस परसेंट का टैक्स ले लेगी, मतलब इसमें से पंद्रह हज़ार रुपये आपको सरकार को देना पड़ जाएगा, पैंतीस हज़ार रुपये आप रखेंगे। ठीक है, आपको पचास हज़ार का प्रॉफिट हो गया बिटकॉइन में, और बाकी के जो आपने पचास हज़ार रुपये लगाए थे शिबा इनु कॉइन में उसमें आपको लॉस हो गया पचास हज़ार का, मतलब आपका पूरा पैसा डूब गया। अब यहाँ पे जो आपको प्रॉफिट हुआ है और जो आपने पैसा लगाया था वो टोटल वन लाख ही रहा, मतलब जो पैसा लेके आप मार्केट में उतरे थे वही पैसा अभी भी आपके पास है। तो ऐसे में क्या ये नहीं हो सकता हम सेट ऑफ कर दे, हमें इसमें लॉस हो गया तो हमें जो इसमें प्रॉफिट हुआ है हमें इसमें माफ़ी कीजिए, इसमें सेट ऑफ कर दीजिए, हमारा जो एक लाख रुपए है तो हम लॉस में ही जाएंगे अगर हम टैक्स पे करेंगे। तो ऐसे में सरकार का कहना है ना, जो आपका लॉस है वो आपका है, जो आपका प्रॉफिट है वो हमारा है। उनका मतलब ये है कि आप जो करना है करें, हमें प्रॉफिट से मतलब है, आप बर्बाद होते हैं हो जाएं। तो इस तरीके से अगर कोई ट्रेड कर रहा है cryptocurrency को तो वो गलत है। मार्केट में कितने सारे ट्रेडर्स हैं वो बहुत ज़्यादा निराश हो गए हैं। हमें, मुझे यहाँ तक लगता है जो इंडियन पॉलिटिशियन है उनको समझ नहीं है crypto की। मैं अपने दिल से बात बता रहा हूँ, इंडियन जो प-, जितने भी पॉलिटिशियन हैं बहुत कम लोग हैं जिनको cryptocurrency के बारे में नॉलेज भी होगा। कुछ भी टैक्स ला दे रहे हैं बिना किसी नॉलेज के, और जिस तरीके का उनका मूड लग रहा है कि फ़िलहाल वो बैन तो कर नहीं सकते, क्योंकि बैन करेंगे इतने सारे ट्रेडर्स हैं बवाल हो जाएगा। तो वो इस तरीके से रूल ला दे रहे हैं जिससे कि लोग इससे धीरे धीरे निकलना चालू कर दें। तो जो लोग मीडियम फैमिली से आएंगे उनको वो क्या होगा, वो कम trading करेंगे, जिनके पास पैसा है फिलहाल वो किसी किसी तरीके से trading करके प्रॉफिट निकाल देंगे। तो यहाँ पे समझिए एक लाख रुपए आप लेके आए थे, आपको प्रॉफिट हुआ, इसमें आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना है, आपको लॉस हुआ, ये आपका लॉस है। अब यहाँ पे आप एक लाख रुपए लेके जो आए थे वो आपका एट्टी फाइव के हो जाएगा, मतलब आप एक लाख रुपए trading के लिए निकाले हैं, आपके पास पचासी हज़ार ही बचे। आपको प्रॉफिट होने के बावजूद सरकार को तो टैक्स देना है, आपको जो लॉस हुआ आप अपना समझिए। तो यही जो चीज़ है, यही किसी सबको पसंद नहीं आ रही है। इसी चीज़ को लेके आप ट्विटर पे देखेंगे बहुत सारे लोग आवाज़ उठा रहे हैं। इंडिया में समझिए लाखों ट्रेडर्स हैं और बहुत सारे लोग शांत बैठे हैं। मैं उनसे यही रिक्वेस्ट करूँगा, ट्विटर पे जाइए, हैशटैग चलाइए, इस जो बिल आया है इसमें चेंजेस करवाइए। फिलहाल अभी ये बिल पास नहीं हुआ है, एक तारीख को पास होगा। तो मुझे लगता है कि कुछ ऐसा हो जाए जिससे ये बिल को कैंसिल किया जा सके। सुप्रीम कोर्ट पर सब पे भरोसा है, तो अगर ऐसा नहीं होगा तो बड़े बड़े एक्सचेंज है, wazirx है, coindcx है, उनके ऑनर भी यहाँ पे मैं ट्विटर पे आप देखेंगे उनके ऑनर भी ये बता रहे हैं कि ये बिल सही नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस बिल को कोई भी पसंद नहीं कर रहा है और मुझे लगा आपको बताना चाहिए। यहाँ मैंने आपको आसान तरीके से समझा दिया कि जब ये बिल लागू हो जाएगा तो किस तरीके से आपको टैक्स पे करना होगा, और गवर्नमेंट भी क्लियर कर दी है कि लॉस आपका होगा, प्रॉफिट हमारा होगा। तो सब लोग आवाज़ उठाइए, ट्विटर पे जाइए, इस बिल को चेंज करने को बोलिए, जितने भी पिटीशन है उनको साइन कीजिए। फिलहाल पिटीशन से नहीं होगा, मुझे लगता है अगर ये बिल पास हो जाएगा तो जितने भी बड़े बड़े एक्सचेंजेस हैं वो जाके सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे। जब बैन हुआ था, जैसे पिछली बार सब गए थे और सुप्रीम कोर्ट ने इंडिया में cryptocurrency को लीगल कर दिया था। तो मुझे लगता है इस ये जो टैक्स है ज़्यादा दिन नहीं चलेगा। बिना नॉलेज के जिस तरीके से टैक्स लाया गया है कोई भी इसे पसंद नहीं कर रहा है। आप समझ सकते हैं इस टैक्स को देख के सभी लोग उदास हैं और मैं भी बोल नहीं पा रहा हूँ क्योंकि मुझे भी लग रहा है कि काफ़ी अंदर से बुरा लग रहा है ये टैक्स पढ़ने के बाद। इस तरीके से अगर आ, क्या बोलूँ, इंडिया में इस तरीके के भी पॉलिटिशियन हैं जिनको नॉलेज नहीं है cryptocurrency के बारे में। फ़िलहाल ये जो न्यूज़ थी मैंने आपको बता दिया है। बाकी एक चीज़ और है, अगर आप लॉन्ग टर्म trading करेंगे तो ये टैक्स उतना वर्क नहीं करेगा क्योंकि लॉन्ग टर्म में किसी को लॉस नहीं होता है। एक साल, छः महीना, दो साल के लिए trading करेंगे, अच्छा कॉइन चुनेंगे तो आप फ़िलहाल टैक्स देना पड़ेगा लेकिन किसी लॉस में नहीं रहेंगे। तो ज़्यादातर लोग लॉन्ग टर्म में trading करेंगे। फ़िलहाल ये टैक्स जो है मेरे भी समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन जो था मैंने आपको बता दिया, मुझे भी पसंद नहीं है। तो अभी इस वीडियो में इतना ही है। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, अपने यार दोस्तों में उन्हें बताइए, इस टैक्स के खिलाफ आवाज़ उठाएं और बताएं कि ट्विटर पे कि ये टैक्स अच्छा नहीं है।